नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि क्लॉटनिल एट अबलेट का उप्योग किन कंडीशन्समें किया क्लॉट्मिल ए टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और क्लॉट्मिल ए टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यहां भी डिसकस करेंगे कि क्लॉट्मिल ए टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए क्लॉट्मिल ए एक ब्रैंड नेम है Klotmil A Tablet के अंदर खून पतला करने वाली दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है Klotmil A Tablet के अंदर Salt Composition, Clopidogrel 75mg और Aspirin 75mg होता है Klotmil A Tablet शरीर में खून को पतला करती है और शरीर की नसों में खून के क्लोट बनने से रोकने में मदद करती है Klotmil A Tablet खून को पतला रखती है, जिसकी वज़से दिल का दौरा पढ़ने का और लगवा लगने का जोखिम कम हो जाता है जिन व्यक्तियों को पहले कभी दिल का दौरा पढ़ चुका है या लगवा लग चुका है ऐसे व्यक्तियों में दिल का दौरा पढ़ने का या लगवा लगने के जोखिम को कम करने के लिए भी डॉक्तर Klotmil A Tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं Side Effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Klotmil A Tablet की वज़ा से कोई Side Effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Klotmil A Tablet की वज़ा से कुछ Side Effects हो सकते हैं जैसे नाक से खून आना, दस्त होना, बधजमी होना, सीने में जलन होना, सिरदर्ध होना और पेट में दर्ध होना आदी Side Effects Klotmil A Tablet की वज़ा से हो सकते हैं Klotmil A Tablet खून को पतला करती हैं, जिसकी वज़ा से कोई चोट लगने के बाद अधिक खून बहने का जोखिम अधिक हो जाता है अगर आप Klotmil A Tablet को ले रही हैं और अगर आपको ज्यादा चोट लग गई हैं तो आपको तुरंत ही नजदी की Hospital में जाना चाहिए ताकि अधिक ब्लीडिंग होने के जोखिम को कम किया जा सके अब हम डिसकस करेंगे कि Klotmil A Tablet को कैसे लेना recommended होता है Klotmil A Tablet को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है आम तौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर Klotmil A Tablet को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं Klotmil A Tablet को हर रोज एक निर्धारिक समय पर लेना recommended होता है Klotmil A Tablet की दोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको Klotmil A Tablet को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई दोज में ही लेना चाहिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि Klotmil A Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए अगर किसी व्यक्ति की कोई सरजरी होने वाली है या दान्त निकलवाना है तो ऐसी स्थिती में डॉक्तर सरजरी करने से या दान्त निकालने से एक से लेकर दो सफ़ताह पहले Klotmil A Tablet को बंद करने की सला दे सकता है इसलिए यदि आपकी सरजरी होने वाली है या आपको दान्त निकलवाना है तो आपको Klotmil A Tablet के बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए Klotmil A Tablet के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि Klotmil A Tablet के साथ शराब का सेवन करने की वज़े से पेट में ब्लीडिंग होने का जोखिम अधिक हो जाता है अस्थमा से पीडित व्यक्तियों को Klotmil A Tablet को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है क्योंकि Klotmil A Tablet अस्थमा से पीडित व्यक्तियों को देने से अस्थमा के लक्षणों को ट्रिगर कर सकती है शरीर में प्लेटलेट्स कम होने पर, पेट में अलसर होने पर, पेट में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, हीमोफिलिया होने पर, ब्रेन हेम्रेज होने पर और लिवर या किड्नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर Klotmil A Tablet को लेना recommended नहीं होता है इसलिए इन कंडीशन्स में डॉक्तर की सला के बिना Klotmil A Tablet को नहीं लेना चाहिए पेट में गैस और एसिडिटी को कम करने के लिए उप्योग की जाने वाली proton pump inhibitors दवाईया जैसे इसोमेप्राजोल, ओमेप्राजोल, पैटोप्राजोल और रैबिप्राजोल आदी दवाओं के साथ Klotmil A Tablet को लेना recommended नहीं होता है इसके अलावा दर्द को कम करने के लिए उप्योग की जाने वाली non-steroidal anti-inflammatory दवाईया जैसे एसिकलोफनेक, डाइकलोफनेक, आईबुप्रोफेन और निमसुलाइड आदी दवाओं के साथ भी Klotmil A Tablet को लेना recommended नहीं होता है अभी इसके बारे में परियाप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि Klotmil A Tablet प्रेगनेंट महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं को डॉक्टर Klotmil A Tablet को लेने की सलाह तभी देते हैं जब Klotmil A Tablet का देना बहुत ही जरूरी हो और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Klotmil A Tablet का सेवन करना recommended नहीं है स्तनपान करा रही महिलाओं में Klotmil A Tablet मा के दूद के जरिये बच्चे तक पहुँच सकती है और दूद पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्ट्स पैदा कर सकती है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका कलॉटनिल ए टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते है